हेलो फ्रेप्स मेने यूट्यूब चैनल की फ्रूप्स और आप से भी करश्वार रख है फ्रेप्स आज में दाल पूरी ही रेश्मी लेकर आए तो इसे बनाना पहुत ही आशान है और बहुत ज़र्दी मत के त्यार हो जाता है तो चलिए हम इसे बनाना चुरू करते हैं सबस्ती पहले दाल पूरी का हम दाल उबालेंगे तो ये दाल जो है चलेंगी है इसे हमने चाड़ बिन का पर लेक भिना लिया है अब हम इसे कुकर में उबालने के लिए लेचल जाए है दाल उबालने के लिए हमने एक प्रेशर कुकर ले लिया है और हम इसमें डाल को डाल देंगे तो ध्यान दहें जब हम दाल भीना लेते हैं उसकी बाद दो बार्द हो लेते हैं इसका एश्टार्ट जो है वो निकल जाता है और अच्छे से यह बॉयल होता है दाल में हम इतना ही पानी डालेंगे जितना की डाल डूब जाए हमें एक्स्ट्रा पानी नहीं डालना है तो आप एक बढ़ ध्यान से देख सकते हैं जितना अपना डाल रुआ है उतना ही हमने पानी इसमें डाला है अब हम इसमें डालेंगे एक छोड़ी चमस हल्दी पॉड ऐसे कि आपता आट कारेंगे, क्योंकि हम नमकीन पोरी बनाते हैं, तो दाल में ही नमक टाल दिया जाता है, इसे हम मिक्स कर लेंगे, तो हमने हल्दी नमक मिक्स कर लिए है, अब हम लीड लगा के इसे अच्छे से वायल करेंगे, यानि कि चार से पाफ सिट्टी हम तब तक हम फटाफट अपना एक शेमी शोप्ट आठा तयार कर लेते हैं, जैसे कि हम पूरी पराठे का तयार करते हैं, तो हमने एक पाउ दाल को श्टफिंग करने के लिए 700 ग्राम आठा ले रखा है, इसे हम गूंद लेते हैं, तो आप देख सकते हैं, हमने थोड़ा थोड हम इसे ढखके फुलने के लिए छोड़ देते हैं, तब तक अपनी दाल पूरी का दाल सेख कर ले रहे हैं, अपने कूकर में चार भी सिला चुका है, हम गयस की फिलिम को आप कर लेंगे, और जब तक गयस निकलेगा, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे, इधर अपनी प् चुकी है, बिल्कुल एक्स्ट्रा पानी नहीं है, और थोड़ा सा पानी है, उसे हम फ्राइ करके शुखा लेंगे, तो ये बढ़ी आशा दाल पूरी में भड़ने के लिए दो तयार होगा, तो चलिए हम दुछरे गयस की चलते हैं, गयस के हमने एक कडाही ले रखा है, ब जादा सटकने भी नहीं देना है, जश्ट इसमें से सोंधा सा एक खुसबु आए, उतना ही हमें तेल में जीरा फ्राइ करना है, इस स्ट्रेट पे हम थोड़ा सा लाल मिर्च पौडर डाल देंगे, इस से क्या होता है, अपनी पूरी जो है वो बहुत चटपटी होती है, औ मिर्च डालते ही हम फटाक से अपना डाल डालेंगे, नहीं तो मिर्च जड़ जाएगी, हमने कूकर का डाल सब ले लिया, अब इसे हम एक ताम स्लो प्लें पे ऐसे चलाते हुए भूनेंगे, इससे क्या होगा खल काखा जो एक्स्ट्रा पानी है, वो शुख जाएगा और अपनी डाल अच्छे से मैसी हो जाएगा, हम इसे आटे में जब भड़ेंगे तो बिल्कुल अपना आटा उटेगा नहीं, आप देख सकते हैं, बिल्कुल हल्वा के जैसे अपना डाल मिक्स हो जा रहा है, तो हमसे लाते हुए इसे दो मीनट तक स्थालेंगे पानी, हमने दो मीनट तक डाल को गैस पे भून लिया है, आप देख सकते हैं, अपनी पानी जो था एक्स्ट्रा बिल्कुल सुख गया है, और ठंधा होने के बाद ये काफी फुरुरा हो जाएगा, जिसके हमको इस टाफिंग करने में अच्छा रहेगा, तो चलिए हम लेन को बंद कर देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, अपनी डाल की एकड़ थंडी हो चुकी है, चलिए हम आटा चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पे अपना आटा अच्छे से रेष्ट कर चुका है, आप एक बाद घ्यान से देख लिए, बहुत बढ़िया फूला है, तो चलिए हम इसे श दोड़ेंगे, तो आपको जितनी बड़ी पूरी बलाने हैं, उतना बड़ा आटा में से डोले लीजिए, लोई तयार किजिए, जैसे रोटी का लोई तयार होता है, वैसे हमें तयार करना है, इस लोई को हम फिर से आटा में ऐसे डश्ट करेंगे, और अंगलियों की मदब से एक कटोड़ी का शेफ देंगे, आप देख सकते हैं, अब हम इसमें थोड़ा शा इस टॉफिंग डालेंगे, तो यहां पे हमने डाल को ऐसे डाल दिया फैलाते हुए, अब हमें क्या करना है, सारे आटे को ऐसे अंगलियों की मदब से ज्वाइंट करना है, ध्यान रहे, खूटना नहीं चाहिए, नहीं तो हम प्टाई करेंगे, तो तेल खड़ाब हो जाएगा, तो आपको दिखा दे रही हूँ, शारे आटे को हमने एक जगह कठा कर लिया, थोड़ा सा एक्ष्ट्रा आटा जो है, उसे हम ऐसे घुमाते हुए, और तोड़के निकाल लेंगे, और इस बॉल को फिर से एक बाडाउन कर लेंगे, तो ये अपनी पूरी का बॉल्स तयार हो गया, हम लोई को ऐसे रोटी बनाने वाले चोकी पे रख लेंगे, और अंगुलियों की मदद से ही हम इसे कचौरी का सेब देंगे, इसके लिए हमें बेलन की ज़रूरत नहीं नहीं करना है, क्योंकि जब हम दाल वाली पूरी बनाते हैं, तो इसे पहले हम तावा पे हलका साथ शेखते हैं, यानि कि इसे हम एक करवट शेखना बोलते हैं, तो हम पूरी को इस पे रख देंगे हैं, और जश्ट आधा मिनत तक हमें सेखना है, हमें बिलकुल पकाना नह ही है इससे क्या होता है पूरी में बहुत ही बढ़िया क्रण्च आती है जो क्रिश्पनेश्न होता है वह बढ़कडार रहता है तो आप देख सकते हैं हलकी सी इसमें चीती जैसी आई है एक शायट से हमने शेका है और जब दुसरे शायट से भी हम ऐसे ही शेकेंगे ज्यादा हम उसे नहीं पकाएंगे तो जब तक अपनी दुसरी शायट की शीक रही है तब तक हम दुसरी पूरी थप थपा लेते हैं तो हम शेम प्रोशिश्य लोई को भड़ लिये हैं और चकले पे रख लिये हैं अंगुलियों की मदद से हम कचोड़ी का सेफ देंगे तो यह अपनी डालवाली पूरी भड़के तयार हो गई है चलिए हम तावा पे इसे भी सेख लेते हैं तो आप देख सकते हैं दुसरे साइट से भी चित्ती आ चुकी है अब हम इसे एक प्लेट में ऐसे निकाल लेंगे और इसी तावा पे हम दुसरी पूरी भी सेख तो चलिए हम ऐसे ही सभी पूरिया सेख लेते हैं तो आप देख सकते हैं हमने पूरियों को तावा पे अदपका सेख लिया है जादा डारत नहीं सेखा है जब तक हम पूरिया सेख के रखे तब तक गैस के तेल भी गरम कर लिये हैं तो चलिए हम इसे फ्राइ करना दिखा आपको तेल को हमें मेडियम फ्रेम पे अच्छे से गरम कर लेना है और हम एक पूरी इसमें धीरे से छोड़ेंगे आप डायरेक्ट भड़के भी दाल पूरी फ्राई कर सकते हैं लेकिन जो कडारेदार पूरी हमें चाहिए दाल वाली ओ नहीं मिल पाएगी इसी की वज़ा है कि हम इसे तावा पे एक बार शेक लेते हैं और फिर तेल में फ्राई करते हैं तो यह पूरी अपनी बहुत ही कडारेदार तयार होती है आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया अपनी डाल वाली पूरी फूरी है जो हमें दोनों चाहिब से इसे अच्छे से सुंहरा होने तक प्राई करना है हमें उलट प्लट के दोनों तरफ से इसे सुनहरा होने तक प्राई करना है यह देखने में बहुत प्यारा लगता है आप देख सकते हैं तो अपनी पूरी में अच्छी सी कलर आ गई है और यह काफी क्रिश्पी दीख भी रहा है आप ध्यान से देखिए हमें ऐसी ही कडारे दाल दाल वाली पूरी चहिए तो सम प्रोशेश हम ते टेरा करते हुई गिरा देंगे और इसे एक प्लेट में ऐसे निकाल लेंगे चलिए हम सम प्रोशेश से दुस्री पोज भी फ्राई कर लेते हैं तो धीरे से हमें तेल में छोड़ना है और उलट पलट एसे भी ब्राउन हमें कड़ाई कर लेना है तो friends हमने सभी दालपुरी तैयार कर ली है तो चलिए हम दालपूरी सर कर लेते हैं दालपूरी के साथ खीर का कमिनेशन बहुत ही perfect होता है तो अब हम इसमें पूरी रख दे रहे हैं कभी भी आप दाल पूरी बनाईए उसके साथ खीर बनाईए खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है तो आप देख सकते हैं कितने बढ़ियां हमारी दाल पूरी खीर बनके तयार हो गई है इस रेश्पी को आप भी जड़ो ट्राइ कीजिए और मेरे चैनल को लाइक क्राइब कीजिए शेर कीजिए कमेंट करना मैं पूरी धन्यवाद